नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel HSC Paramount में। दोस्तों आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है Formwork safety. इस वीडियो में हम जानेंगे कि Formwork क्या होता है। नेक्स्ट हम जानेंगे कि Formwork में कौन-कौन से एसोसिएटेड हजार्ड्स होते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे दोस्तों कि उन हजार्ड्स के क्या-क्या प्रिकॉशंस हम ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे what is Formwork, यानी कि Formwork क्या होता है। तो formwork is a mould in which concrete is filled until it sets, which is supported by vertical and horizontal members. यानी कि Formwork एक मोल्ड होता है जो कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल मेंबर से सपोर्टेड होता है और इसके अंदर कंक्रीट को फिल करके छोड़ दिया जाता है तब तक कि वो सेट नहीं हो जाता है। नेक्स्ट हम जानेंगे दोस्तों कि Formwork में कौन-कौन से हजार्ड्स इन्वॉल्व होते हैं, यानी कि कौन-कौन से खतरे होते हैं। तो सबसे पहला है इम्प्रॉपर मटेरियल हैंडलिंग, यानी कि मटेरियल हैंडलिंग सही से ना करना, ये भी एक हजार्ड है। नेक्स्ट है दोस्तों improper lifting tools and tackles, यानी जो भी Lifting Tools and Tackles है जिनका यूज Formwork मटेरियल को लिफ्ट और शिफ्ट करने के लिए किया जाता है उनका सही ना होना, ये भी एक हजार्ड है। नेक्स्ट है दोस्तों वर्किंग एट हाइट, यानी कि जो Formwork का जॉब है दोस्तों वो कभी-कभी हाइट पे भी किया जाता है, तो वर्किंग एट हाइट भी उसमें एक हजार्ड है। नेक्स्ट है इनएडिक्वेट सपोर्ट, यानी कि जो Formwork है उसमें प्रॉपर सपोर्ट नहीं होना, ये भी एक हजार्ड है। नेक्स्ट है दोस्तों इम्प्रॉपर एक्सेस एंड एग्रेस, यानी जो हमारा वर्किंग प्लेटफॉर्म है या जो वर्क स्पॉट है वहाँ पे प्रॉपर एक्सेस और एग्रेस ना होना, ये भी एक हजार्ड है। और सबसे लास्ट है दोस्तों इम्प्रॉपर सीक्वेंस ऑफ De-shuttering, यानी Formwork कर देने के बाद आफ्टर कंक्रीटिंग जो De-shuttering का जॉब है वो सीक्वेंस में ना होना, ये भी एक हजार्ड है। नेक्स्ट हम जानेंगे दोस्तों प्रिकॉशंस के बारे में, जिसमें सबसे पहला है obtain PTW before start the work, यानी वर्क को जॉब को स्टार्ट करने से पहले पीटीडब्ल्यू यानी कि परमिट टू वर्क ऑब्टेन करें। नेक्स्ट है दोस्तों प्रॉपर मटेरियल हैंडलिंग प्रोसीजर और टेक्निक टू बी फॉलोड, यानी जब भी हम मटेरियल हैंडलिंग करते हैं तो उस दौरान जो मटेरियल हैंडलिंग का प्रॉपर प्रोसीजर है और टेक्निक है उसको फॉलो किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों प्रोवाइड ट्रेनिंग ऑन मैनुअल और मटेरियल हैंडलिंग, यानी कि मैनुअल मटेरियल हैंडलिंग या मटेरियल हैंडलिंग पे ट्रेनिंग प्रोवाइड करें। नेक्स्ट है दोस्तों inspect all lifting tools and tackles before use, यानी जो भी lifting tools and tackles use कर रहे हैं उसको यूज करने से पहले इंस्पेक्ट कर लें। नेक्स्ट है दोस्तों TPI certificates of all lifting tools and tackles must be available, यानी जितने भी lifting tools and tackles use हो रहे हैं उनका टीपीआई सर्टिफिकेट यानी कि third party inspection certificate available होना चाहिए। नेक्स्ट है ensure proper supervision during material handling, यानी जब भी मटेरियल हैंडलिंग करते हैं तो उस दौरान प्रॉपर सुपरविजन होना चाहिए। नेक्स्ट है proper working platform and PPEs to be provided for working at height, यानी जब भी हाइट का जो हो तो उस दौरान प्रॉपर वर्किंग प्लेटफॉर्म और जो भी हाइट के लिए रिक्वायर्ड पीपीज है वो वहाँ अवेलेबल होना चाहिए, जैसे कि full body harness, नेक्स्ट है दोस्तों provide railing, toe board and lifeline, यानी कि जो Formwork का जॉब है अगर वो हम हाइट पे एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो उस दौरान जो वर्किंग प्लेटफॉर्म है उसमें रेलिंग्स, टो बोर्ड और लाइफलाइन इंस्टॉल होना चाहिए। नेक्स्ट है avoid loose materials on working platform, यानी कि वर्किंग प्लेटफॉर्म पे लूज मटेरियल्स को नहीं रखना चाहिए। नेक्स्ट है प्रोवाइड सेफ्टी नेट और कैच नेट वेयर रिक्वायर्ड, यानी कि जहाँ भी ज़रूरत हो वहाँ पे सेफ्टी नेट या कैच नेट प्रोवाइड करे या इंस्टॉल करे। नेक्स्ट है provide proper support to formwork, यानी कि जो Formwork है उसको प्रॉपर सपोर्ट दें। नेक्स्ट है दोस्तों inspect formwork before pouring concrete, यानी कंक्रीट को पोर करने से पहले Formwork का प्रॉपर इंस्पेक्शन कर ले। नेक्स्ट है दोस्तों engage only competent person for formwork, यानी Formwork के लिए केवल कॉम्पिटेंट पर्सन को ही डिप्लॉय करें। नेक्स्ट है provide safe access and egress to reach work spot, यानी जो भी हमारा जॉब स्पॉट है या वर्क स्पॉट है वहाँ पे आने जाने के लिए सेफ एक्सेस और एग्रेस होना चाहिए। नेक्स्ट है dismantling should be carried out in sequence, यानी कि जो डिसमेंटलिंग करे या De-Shuttering करे वो एक सीक्वेंस में ही किया जाना चाहिए। और नेक्स्ट है दोस्तों deploy only trained gang for deshuttering, यानी कि De-Shuttering करने के लिए जो ट्रेंड गैंग है उसी को केवल डिप्लॉय करें। दोस्तों ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल HSE Paramount को। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.